ओम नमस्षिवाय तंत्र के रचैता भगवान शिव को मेरा नमस्कार है आज मैं आपको एक ऐसा गूड रहस्य बताऊंगा जो की आम जंता से छुपाया गया था ये उस समय में इतना प्रचलित था कि लोग लाखों रुपे दे कर भी इस मंत्र को पाना जहते थे लेकिन अपात्र को ये मंत्र नहीं दिया जाता था इसी वज़े से पब्लिक डोमेन में ये मंत्र नहीं रहा और इसको छुपा दिया गया सदा के लिए और आज मैं आपको उस मंत्र का भली भाती विवरन दूगा कि किस तरह से आप उसको प्रियोग में रा सकते हैं और किसी को भी पलक जपकते ही अपने अनुकूल कर सकते हैं ये एक अजूबा है ऐसा मंत्र विरले ही किसी के पास होगा अभी कुछ दिन पहले ही शिवरात्री थी तो हमने काफे अनुष्ठान किये उन अनुष्ठानों को करने के लिए जो गरंथ चाहिए थे जो उनकी दिक्षा थी वो बहुत ही पुरानी थी तो उसको समझने के लिए मैं अपने गरंथों को पढ़ रहा था उसी बीच में ये मंत्र मेरे सामने आया अब ही कुछ और वीडियोजymphी मुझे बनाने है जो कि शिवरात्री पर होंगे तो ऐसा होता है कि जब ऐसा कोई परव आता है तो हमारे पास समय की बहुत कमी हो जाती है क्योंकि बहुत सारे रिच्वल्स होते हैं बहुत सारे ऐसे करमकान होते हैं कि हमें उस समय पे करने होते है तो कई लोग ये भी निन्दा करते हैं कि आपकी जो फोन है वो बंद आते हैं जब भी कभी ऐसा कोई मुहरत होता है तो वात यही होती है कि उन शनों में उन मुहरतों में जो भी कुछ सिद्ध कर लिया जाए वो बहुत जल्दी सिद्ध हो जाता है और इस तरह के नक्षत्रों में जब हम कुछ सिद्ध करते हैं तो उसका जो प्रभाव है वो बना रहता है यंत्र बनाने को तो हम कभी भी बना सकते हैं लेकिन जो एक घड़ी जिस तरह से कहते हैं कि हर दिन आपकी जुवान पर एक बार सरस्वती का वास होता है तो अगर आपको यही पता लग जाए कि किस समय होता है तो कोई दिक्कत नहीं है लेकिन आपको पता ही नहों कि वो समय कब होता है तो उसमें दिक्कत होती है तो इसी तरह से जो मुहरत होते हैं वो एक ऐसा एट्मोस्फिर बना देते हैं जिसमें कि जो भी तंत्र ख्रियाब करेंगे उसमें आपको सफलता मिलेगी तो ऐसे कुछ दिन हैं जो कि तंत्र के लिए सर्वश्रेष्ट माने गए हैं जैसे होली, दिवाली, दशहरा, शिवरात्री, अमावस्या और पूर्निमा आख मूंद कर इन पर आप अपना प्रयोक कर सकते हैं इनके इलावा भी बहुत से ऐसे घटक होते हैं जो हमें देखने होते हैं लेकिन इन में किया गया कोई भी कार्य आपको असफलता नहीं दिखाएगा इन में किया गया कार्य लग ही जाता है तो जब भी कभी कोई अनुष्ठान करें तो सबसे पहले नक्षत्र का विचार कीज़ेगा क्या भी शुक्लिपक्ष है या फिर कृष्णिपक्ष है और किस तरह से आप जो भी अपना यंत्र हो या मंत्र हो या कोई साधना हो या कोई भी ऐसा कार्य जो आप करने जा रहे हैं वो सब कुछ नक्षत्रों पर विविस्तित होता है जेंत्र ही आपको आपका रास्ता दिखा सकते हैं और जब कभी भी कुछ आप निरमित करें कुछ भी construction करें कुछ भी ऐसा काम करें तो सबसे पहले आपको नक्षत्र देखने होगे यदि नक्षत्र ठीक है तो सब कुछ अराम से सुबहता ही सामने आता जाएगा लेकिन अगर आपने अपना जो कार्य है वो नक्षत्र देखकर नहीं किया तो बनते बनते काम बिगड जाएंगे आप पाएंगे कि एक नंबर से आप फेल हो गए हैं आपकी एक अच्छी खासी नौकरी जो थी वो छूट गई है और भी ऐसे बहुत से घटक है जो की सामने आ सकते है तो उसी प्रकार जो ये मैं मंत्र आपको दे रहा हूँ इसको आप शुक्रवार को कभी भी जब शुक्रवार आए बुधवार आए उस दिन आप कर सकते है और इसको करना है पूर्णिमा पर या अमवस्या पर इस मंत्र को आप कर सकते हैं सावधानी ये रखनी है कि आपको किसी भी प्रकार का मास मदिरा इन दोनों से प्रहेज रखना है मास मदिरा अगर आप सेवन करते हैं तो उसको आज ही बंद कर दीजिए और उसके बाद एक महीने बाद इस प्रयोग को कीजेगा तो आपको इसका असर दिख जाएगा ये जो मंतर मैं आज आपको दे रहूं ये है मा का मख्या का जो कि कभी विफल नहीं होता इस मंतर को एक बार भी किसी पर लगा देने से उस सामने वाला जो भी हो बस आप ही की बारे में बाते करेगा आप ही का चिंतन करेगा पूरी उम्र एक बार अगर ये मंतर लग गया तो मैंने देखा है कि पहले ही दिन से इसने अपना असर दिखाना शुरू कर दिया जिस जिसको मैंने ये मंतर दिया उस उस के लिए इसने अपना काम बखू भी किया है 2017 में ये मंतर जो है मैंने पुब्लिश किया था और ये मैंने इसका वीडियो नहीं बनाया था ये वस वेब साइट पर डाला था तो जिस जिसने इसका लाब उठाया उसने इसको सटीक पाया और बहुत सी ऐसी चीजे होती है जो कि मानव की समझ से परे हैं अब आप एक तरफ साइंस को देखिए वो भी अब तक इस पृत्वी के रहस्यों को जानने में सफल नहीं हो पाया है कुछ ऐसी चीजे हैं जिनके बारे में अब तक साइंस के पास भी जवाब नहीं है तो अभी भी जो है हम सीख रहे हैं धीरे धीरे आगे बढ़ रहे हैं आप देखिएगा आपकी जो भी मुबाइल में एप्लिकेशन हो जो भी सॉफ्टवेर्स हो बीटा वर्जिन में आते हैं अब तक ऐसा नहीं आया है कि जो भी आपका सॉफ्टवेर हो स्टेबल हो गया हर दस दिन बाद आपको एक नया अपडेट मिल जाता है कि भी यह यह भी डाउनलोड करो यह भी डाउनलोड करो लेकिन जो सॉफ्टवेर भगवान ने बना दिया है उसमें कोई भी फेर बदल नहीं किया जाता जो सॉफ्टवेर लाखों साल पहले हमारे रिशी मुनियों ने बनाए उन में कोई भी बदलाव नहीं किया गया आप देखिए किस तरह की टेक्नोलोजी है एक मंत्र जो लाखों साल पहले काम करता था वो आज के युग में भी बिलकुल वैसा ही काम कर रहा है उसमें ना कोई फेर बदल है ना कुछ जैसी उसकी विदी है बस आप उसको उसी तरह कर दीजिए और नजारे आपके सामने होगे जो भी उसके इफेक्ट होंगे वो सब आप देख पाएंगे लेकिन आज कल की टेक्नोलोजी क्या है कि हर दस दिन बाद आपको अपडेट मिलते हैं कि नई हमने यहां पर गल्ती की है नई हमने यहां पर गल्ती की है तो इसी तरह से जो ये हमारी पहले की विद्धाई थी ये आज के युग से बहुत आगे थी इसमें हम अपने मन मश्टिश्क को इस्तमाल मिलाते थे आज कल क्या है आज कल जो आप तकनीक देख रहे हैं ये बहुत पिछडी हुई है अब तक जो आम आदमी है वो धरा पर ही विचरन करता है लेकिन जो हमारी पिछली पीडियां थी जो हमारे पिछले हमारे जो रिशी मुनी हुए हैं वो एक संकल्प करते थे कि हमें उस जगह पर जाना है और बस पलक जपकते ही वहां पहुँच जाते थे बिना किसी तेल बिना किसी बिजली के बस उन्हें एक बार एक शन के लिए सोचना होता था तो सोचिए किस तरह की हमारी जो है प्राचिन विवस्था रही होगी किस तरह का ग्यान होगा तो वो बहुत गूड है उसे जानना बहुत मुश्किल है क्योंकि अब वो सारी चीजें कोई हमें उस समय से आके बताए तो आप ये जान पाएंगे लेकिन बीच में कुछ ऐसे काल आए जिनमें कि वो सारी विद्धाय नश्ट हो गई और फिर उसके बाद जो बचा कुछा ग्यान है वो आज हमारे सामने है तो उसी ग्यान में से ये जो मंत्र है वो मैं आपके लिए लेकर आया हूँ जो कि बहुत अती प्राचीन है और किसी का भी काम बना सकता है मंत्र सुन लीजेगा तो मंत्र है ओम नमो आदेश का मख्या देवी को जाल मोहू थाल मोहू, तंत्र मोहू मंत्र मोहू, जूठा मोहू तो हे कश्ट दे है जो को ही मोहू अपनाए तो हे तीन दिन में मर जाए मंत्र एक बर फिर से क्योंकि ये थोड़ा अटपटा सा है ओम नमो आदेश का मक्ख्या देवी को जाल मोहू, थाल मोहू, तंत्र मोहू, मंत्र मोहू, जूठा मोहू, तो है कश्ट दे है, जो कोई मोहू, अपनाए, तो है तीन दिन में मर जाए तो इस मंत्र को आपको सिर्फ तीन बार, तीन बार अपने प्रेमी प्रेमिका को देखते हुए, यह मंत्र बोल देना है और यहाँ पर आप जो यह देख रहे हैं मर जाए, इसका मतलब यह नहीं कि वो मर जाए, अपना शरी छोड़ दे, इसका मतलब है कि वो आपके उपर मर जाए, आपका दिवाना हो जाए, इस तरह से कई बार ऐसा होता है कि जो शाबर मंत्र होते हैं, उनमें कुछ तूटी फूटी जो है भाशाएं होती हैं, कुछ संस्कृत का शब्द आयात है, कुछ लोकल शब्द आयात हैं, तो इस तरह से मिला कर यह शाबर मंत्र बनते हैं, तो यह मोहिनी मंत्र किसी को भी मोहित करने में आपका बहुत बड़ा योगदान दे सकता है, आपको इस मंत्र से बहुत कुछ मिल सकता है, बस आपको क्या करना है कि जब भी आप अपने प्रेमी को देखें, बस तीन बार इस मंत्र का गूफन कर दी तो आपका जो साथी है वो विचलित हो उठेगा उसे आपके सिवा और कुछ दिखेगा ही नहीं इतना प्रभावी मंत्र है कि एक बार कर देने से जन्मो जन्मो तक वो जो भी होगा आपका होकर रहे जाएगा तो जैसे कि मैं आपको पहले भी बताता आया हूँ कि जितना प्रभावी मंत्र होगा उसमें उतनी ही ज़्यादा सावधानिया रखनी होगी तो इसकी सावधानिया मैं आपको बता चुका हूँ लेकिन एक बार फिर से ताकि आप आखिर में ये सुने तो आप इनका पालन अवश्य करें सबसे पहले तो ये कि आपके भीतर जो है वो सामने वाले व्यक्ति के लिए सच्चा प्यार हो तभी इसको करें किसी का नुकसान आवेश में आकर या फिर किसी बदले की भावना से इस मंतर का प्रयोग करेंगे तो नुकसान के भागी आप खुद होंगे द्वेश में आकर इरशा में आकर इस मंतर का प्रियोग ना करें इस मंतर को कभी भी अपात्र को ना दें क्योंकि कुपात्र को ये मंतर देने से जो इसको देगा उसकी भी हानी हो सकती है इस मंतर को हमेशा सोच समझ कर ही लगाएं एक गुरू के सानिध्ध में ही ये मंत्र करें कभी भी इस मंत्र का प्रयोग ना करें बिना गुरू के पहले किसी दक्ष गुरू से वारता लाब करें इसके बारे में सारकुष जाने और उसके बाद में किसी मुहिनी मंत्र को चलाए मेरे पास बहुत से छोड़े छोड़े बच्चे आते हैं जो की इसकी शिक्षा लेना चाहते हैं इसकी देख्षा लेना चाहते हैं लेकिन आप देखिए जो ये मंत्र होते हैं ये इसको हर कोई नहीं चला सकता लेकिन हर कोई इसको चला सकता है तो सबसे पहले तो ये देखा जाता है कि आप अभी आपकी उम्र क्या है तो अपनी सबसे पहले तो पढ़ाई पूरी किये जिए उसके बाद इन सब चीजों को सीखेगा दस में गैर में के बच्चे मेरे पास फोन करते हैं तो वो अच्छा नहीं लगता अगर आपको इसी लाइन में जाना है तो बढ़िया है लेकिन यदि आप स्कूल जा रहे हैं तो पहले अपने बढ़ाई पूरी कीजेगा उसके बाद इन चीजों को जानी हैं यह सिर्फ एजुकेशन के लिए हैं कोई भी बच्चा इस चीज को ना करे समझदार लोग ही इसको करें बस मैं तो यही कहना चाहूंगा और यदि फिर भी कोई दिक्कत परिशनिया इसको करने में तो कॉल कीजेगा ट्रिपल नाइन टुट फोर सोला बच्चस धन्यवाद ूश नाइन आट यही आफर दूचस धन्यवादा नाइन में चाह्ब अजिट लोग ही इसे उन्माटल अपम मा Barnes sodना देक्त परिशनियू जाए में तो किक्त परिशना हैं परिछ गयाशनियाद उन zijn जाशनिया आट यहादार हैं को भी क्वादनिया मैं तुबष, हैं